देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
नमस्कार, मैं मेघा हिंदुस्तानी स्वागत करती हूं आपका देशनीति पर। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में ये घमंड किस प्रकार का है, अब देखिए। नरेंद्र मोदी कैबिनेट के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन पर घमंड इस तरह सिर पर चढ़कर नाच रहा है कि वो ये तक लिहाज नहीं कर रही कि उनसे सवाल जो पूछा जा रहा है वो इस लोकतांत्रिक ढांचे के अंदर ही रहकर पूछा जा रहा है। और कोई भी इंसान अगर प्रश्न पूछ रहा है तो उसकी ये मौलिक आजादी है। उसकी आजादी खत्म करके अपना घमंड दिखाकर उससे माफी मंगवाना और सोशल मीडिया पर पोस्ट करवाना, आखिर ये किस हद तक पहुंच गई है भारतीय जनता पार्टी की इन्हें कोई सवाल तक बर्दाश्त नहीं हो रहा था। अभी तक तो हमें पता था कि भारतीय जनता पार्टी को निंदा पसंद नहीं, कटाक्ष पसंद नहीं, लेकिन अब सवाल भी करने की आजादी नहीं है। अगर आप सवाल नहीं कर, करवाना चाहते तो कम से कम दिखावा ही कर लेते, लेकिन वो दिखावा भी आपसे नहीं हुआ। आप माफी मंगवाकर बकायदा पोस्ट कर रहे हैं ये दिखाने के लिए कि देखिए हमारे राज में तो आपको सवाल भी पूछना नहीं है। तो ये क्या अंग्रेजों का शासन हो गया है कि आपकी जो मर्जी करेगी आप वो करेंगे और हम जो है सिर्फ मुंह मूक बहिन होके एकदम तमाशा देखते रहेंगे। अब देखिए खबर क्या निकल कर आ रही है। कांग्रेस ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है। सोशल मीडिया पर कांग्रेस ने लिखा है, A shocking display of arrogance unfolded in Coimbatore when Finance Minister Nirmala Sitharaman ridiculed a local entrepreneur, Mr. Srinivasan, for voicing his concerns about the complexities of GST rates. अब बताया जा रहा है कोयम्बटूर का एक व्यापारी है, उसने जीएसटी रेट्स यूनिफॉर्म नहीं है इसको लेकर सवाल पूछा और उसके सवाल पूछने को लेकर निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री इतना भड़क गई कि वहां पर तो हंस देती है, लेकिन बाद में माफी मंगवाने पर आमादा हो जाती है। खबर पूरी पढ़िए, लिखा है, During a meeting Mr. Srinivasan, owner of the renowned Sri Annapurna restaurant chain, highlighted the absurdity of varying GST rates. 5% for sweets, 12% for namkeen, 0% for plain buns and 18% for cream-filled buns. This illogical system burdens businesses and even tax officials with tedious calculations. तो अब श्रीनिवासन जो ओनर है रेस्टोरेंट के, श्री अन्नपूर्णा रेस्टोरेंट के, वो बता रहे हैं कि किस तरीके से जीएसटी में यूनिफॉर्मिटी नहीं है, यानी 5% उन स्वीट्स पर, मिठाइयों पर जीएसटी है, 12% नमकीन पर, प्लेन बन पे 0% है, तो वही 18% क्रीम फिल्ड बन पे। तो ये यूनिफॉर्मिटी इस तरीके से है नहीं, जिसकी वजह से कंप्यूटर तक जो है स्टक हो जाता है। ये बात बाकायदा कही गई। अब कहा जा रहा है कि उन्होंने जो ये बात कही, जो सवाल पूछी, उस पर निर्मला सीतारमन का क्या रिएक्शन था, देखिए। Instead of addressing these concerns, the finance minister mocked him on stage. But the humiliation didn't end there. Mr. Srinivasan was later forced to apologize in person, and the BJP's official handle shared the uh, Gratuitously video recorded video. तो कहा जा रहा है कि यहाँ पर वो बिजनेसमैन से माफी मंगवाई गई और उससे पहले तो स्टेज पर निर्मला सीतारमन हंसने लग गई सवाल पर और उल्टा उसी का मजाक बन गया, मतलब जिसने सवाल पूछा उसका ही मजाक बन गया। उसके बाद बाकायदा उसे रूम में बुलाया जाता है, माफी मंगवाया जाता है और भारतीय जनता पार्टी के official channels, official social media handles इसे पोस्ट भी करते हैं। बताइए कितनी ज्यादा ह्यूमिलिएशन, कितनी ज्यादा बेइज्जती उस व्यापारी को झेलनी पड़ रही है। क्यों? क्योंकि क्या उसका गुनाह है, क्या अपराध है, क्या पाप कर दिया भाई उसने, क्या गलती कर दी? सिर्फ एक सवाल ही तो पूछा है और वो सवाल पूछने का अधिकार है भाई। ये सरकार नीति ला रही है तो सरकार की नीति पर अंधे तरीके से थोड़ी विश्वास कर लिया जाएगा कि कुछ भी नीति लाए जा रहे हैं और हम समर्थन किए जाएंगे। सवाल तो पूछना हमारा मौलिक अधिकार, जब हमें संविधान अधिकार दे रहा है सवाल पूछने का, तो वित्त मंत्री या कोई भी शख्स दुनिया में कौन होता है हमें सवाल पूछने से रोकने के लिए? तो ये सबसे बड़ा सवाल बन के रह गया है कि आखिर इस देश में सवाल पूछने पर इस तरीके का भारतीय जनता पार्टी के अहम का सामना करना पड़ता है कि आपसे माफी भी मंगवाई जाती है और वो सोशल मीडिया पर पोस्ट करके और बेइज्जती का आपको पात्र बनवाया जाता है। आगे देखिए लिखा है, this blatant intimidation is an affront to the pride of Tamil Nadu and its people. तो कहा, कह रहे हैं कि tamilnadu और, अ, tamilnadu के लोग जो है उनका ये बहुत बड़ा अपमान है। बिल्कुल निश्चित तौर पर इस तरीके से किया जा रहा है। In a democratic society, public servants like finance ministers are expected to listen to the grievances and offer solutions, not belittle and silence those who speak up. तो ये बिल्कुल शेम, बिल्कुल शर्म की बात है कि लोकतंत्र में क्या होता है कि जो पब्लिक सर्वेंट्स है, जो नेता है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट्स में है, उनका काम ये होता है कि जो लोग सवाल पूछ रहे हैं या लोग शिकायत कर रहे हैं तो उस शिकायत को सुने, समझे और सुलझाने का प्रयास करे, ना कि उन पर हंस दे और फिर माफी मंगवाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट करके उन्हें अपमानित करने का काम किया जाए। तो इसको लेकर कांग्रेस ने पूरी चीज पोस्ट की है। इसको लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। क्या लिखा है? Tax terror for poor and middle class, while tax cuts for Modi ji's crony friends. The disgraceful humiliation of a small businessman, the owner of Sri Annapurna restaurant in Coimbatore by the finance minister and the BJP smacks of arrogance of power. She has been a repeated offender in such a public interactions. The owner asked a genuine question about the Modi's government's flawed GST and was first met with a, a condescending laugh by the finance minister and later forced to apologize to her on camera. MSMEs and the small business owners are suffering the brunt of, uh, Modi government's repeated financial assaults in the form of a flawed GST and demonetization. BJP is also committed to benefit Modi ji's large crony friends. From day one, the Congress party is saying that we need a simple, uniform, moderate and rational GST on essential items. In our 2024 manifesto, we said Congress will replace the GST laws enacted by the BJP NDA government with GST 2.0. The new GST regime will be based on the universally accepted principle that GST shall be single, moderate rate, with a few exceptions, uh, that will not burden the poor. Congress party is strongly committed to this. BJP's loot small owners and shoot the messenger policy spells a disaster for the nation's economy.
मल्लिकार्जुन खड़गे कह रहे हैं कि कांग्रेस ने ये वादा किया था कि अगर आप सत्ता में उन्हें लाते हैं तो वो जीएसटी 2.0 के माध्यम से गरीबों पे सितम ढाने वाले जीएसटी को वेव कर देंगे, उसे हटाकर अपना एक एस्टैब्लिश करेंगे जो जो है गरीबों पर ज्यादा जो है प्रेशर ना डाले, एक मॉडरेट रेट हो चीजों का अगर टैक्स लिया भी जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार टैक्स के माध्यम से अपनी पूंजीवादी मित्रों की सहायता तो कर रही है, लेकिन जो जनता से लूटा जा रहा है, जनता को इंसल्ट किया जा रहा है, ये अपने आप में इस बात का प्रमाण है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए खुद की महत्वाकांक्षा, खुद की राजनीति, खुद के पूंजीवादी मित्र, समझौता वाले मित्र जिसे मैं कहती हूँ, वो कितने ज्यादा महत्व रखते हैं। और इससे क्या होता है कि आम जनता को लूटा जाता है, बीच में कौन पिस रहा है? आम जनता, मिडिल क्लास। तो इस मिडिल क्लास पर आखिरकार इस तरीके से क्यों जो है सितम ढाया जा रहा है, ये सबसे बड़ा सवाल है। इसको लेकर Rahul Gandhi ने क्या लिखा है वो बताती हूँ। Rahul Gandhi लिखते हैं, when the owner of a small business like Annapurna restaurant in Coimbatore asks our public servants for a simplified GST regime, his request is met with arrogance and outright disrespect. Yet, when a billionaire friend seeks to be, be, bend the rules, change the laws, or acquire national assets, Modi ji rolls out on the red carpet. Our small business owners have already endured the blows of demonetization, an inaccessible banking system, tax extortion, and a disastrous GST. The last thing they deserve is further humiliation. But when the fragile egos of those in power are hurt, it seems humiliation is exactly what they will de- deliver. MSMEs have been asking for relief uh, for years. If this arrogant government would listen to the people, they would understand that a simplified GST with a single tax rate would solve the problems of lakhs of businesses. यहाँ पे दोहरा मापदंड बताया जा रहा है कि कितनी हिपोक्रेसी भरी पड़ी है भारतीय जनता पार्टी के अंदर कि अगर एक मध्यम वर्गीय या छोटा व्यापारी सवाल पूछ रहा है तो उससे माफी मंगवाई जा रही है, वहीं दूसरी तरफ पूंजीवादी इनके व्यापारी अगर कुछ कानून को बदलने की बात कर देते हैं, संशोधन करने की बात करते हैं, तो पूरा रेड कारपेट बिछा दिया जाता है कि भाई आप जैसा चाहेंगे वैसा करेंगे। और तो और प्रधानमंत्री बहुत से ऐसे मुद्दे पर चुप भी हो जाते हैं अगर अडानी को जो है बेनिफिट पहुंचना होता है, चाहे वो चाइना का मुद्दा हो, चाहे वो मणिपुर का मुद्दा हो, जहां पे अडानी को जो है सहायता करनी हो वहां प्रधानमंत्री चुप हो जाते हैं राजनीतिक मुद्दों पर, और जहां पर व्यापारी सवाल पूछ रहे हैं वहां पे उसका मजाक बनाया जा रहा है। तो आखिर ये कब तक चलते रहेगा और कैसे जीएसटी के माध्यम से मिडिल क्लास को लूटने का काम इस देश में हो रहा है, उस पर अंकुश कैसे लगेगा? क्या लगता है दोस्तों आपको इस पूरी खबर पर? कमेंट के जरिए मुझ तक पहुंचाइए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।